डेटाबेस फंक्शन के कॉन्सेप्ट को सीख लेने के बाद अब वो टाइम आ गया है कि एक स्टेप और आगे की तरफ मूव करें, और अब मैं आप लोगों के सामने इंट्रोड्यूस करने जा रहा हूं एक नया फंक्शन की कैटेगरी जिसका नाम है इंफॉर्मेशन फंक्शन। इस वीडियो के जरिए सबसे पहले बात करेंगे हम info, हम बात करेंगे सेल और ISBLANK. इस फंक्शन को पहले हम लोग एक एक करके चारों फंक्शन को मैं आपको बताता हूं इसका यूज और साथ के साथ इसका एग्जाम्पल भी।
सब्सक्राइब कीजिए innozant चैनल को और बेल आइकन को दबाइए एक्सेल और करियर मोटिवेशन वीडियोस देखने के लिए।
इंफॉर्मेशन फंक्शन का मतलब क्या? It provides the information about something. Something में कौन? Cell. It provides the information about cell, about the operating system, about the seat, about the seats. ठीक है, तो जितने भी इंफॉर्मेशन पाने वाला काम होगा वो इस कैटेगरी के जरिए करेंगे। तो इंफॉर्मेशन फंक्शन में सबसे पहले बात बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन में से एक जिसका नाम है ISBLANK. ब्लैंक कहने के लिए ब्लैंक है, बट ISBLANK की जरूरत बहुत होती है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ISBLANK की। देखिए, अगर मेरे पास यहाँ पे कुछ डेटा रखा हुआ है, इसमें मैंने कुछ लिख रखा है, अगर मैं जानना चाहता हूं कि इनमें से कौन-कौन से सेल ब्लैंक है, तो ये सिर्फ फंक्शन नाम से इंफॉर्मेशन, ये आपको ट्रू और फॉल्स में बताएगा। अगर उसको जो आपने पैरामीटर पास किया होगा अगर वो मिलेगा तो हाँ है, नहीं मिलेगा तो ना है। तो जैसे कि इक्वल टू पास किया आपने ISBLANK और ये पास कर दिया, क्या ये ब्लैंक है? आंसर है नहीं, फॉल्स आएगा। और जहां जहां ब्लैंक होगा वहां वहां ये क्या बताएगा? ट्रू है। तो आपको इसने बता दिया कि हाँ जी सर, यहां पे ये सेल ब्लैंक है। लेकिन मुझे इससे फायदा क्या है? फायदा ये है कि मैं कोई एग्जांपल करके आपको बता दूं तो आपको समझ में आ जाएगा ISBLANK का यूज हम कहां पे कर सकते हैं। कई सिनेरियो हम लोग यूज करेंगे। अभी मैं इंफॉर्मेशन फंक्शन में जितने भी चीजें कराऊंगा पहले सबके कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा, फिर इंप्लीमेंटेशन की बारी आएगी। तो पहले हमने देख लिया ISBLANK करता क्या है, अब इसको एक बार यूज करके भी देख लेते हैं छोटा सा एग्जाम्पल। तो जैसे कि यहाँ पे चेक नंबर है, किन से मिला, कौन से डेट को मिला, कितने अमाउंट का मिला, क्लियरेंस डेट भी लिखा हुआ है यहाँ पे, इस इस डेट को चेक क्लियर हो चुका है, इस इस बैंक से क्लियर हो चुका है। ठीक, तो अभी क्या किसी पे आउटस्टैंडिंग हमारा चल रहा है क्या? कब पता चलेगा कि आउटस्टैंडिंग है? मतलब अगर यहां पे क्लियरेंस डेट, डेट क्लियर वाला भी आ गया, उसका चेक क्लियर हो चुका है, लेकिन जिसका अभी यहां ब्लैंक आ रहा है दैट मींस उस कस्टमर के ऊपर अभी हमारा ऑलरेडी आउटस्टैंडिंग अमाउंट बनता है, वो हमें चेक करना हो तो इस ISBLANK के जरिए कैसे करेंगे वो दिखाता हूं। ये जितने भी इज वाले भाई साहब सब है ना, isblank, is error, is text, is number, अभी कई सारे फंक्शन की बात करेंगे, ये तीन चार वीडियोस इसका आएंगे अभी लगातार। ठीक, तो इन फंक्शन की अगर बात करूं तो ये जितने भी इज वाले हैं ये अकेले किसी काम के नहीं है, इनको इफ के सहारे की जरूरत होती है। तो लगा देते हैं यहां पे इक्वल टू इफ के साथ चले गए, इक्वल टू इफ, और उसके बाद पास करेंगे लॉजिकल टेस्ट में मैंने यहीं पे पास कर दिया ISBLANK. क्या ये सेल ब्लैंक है? कौन सा सेल? डेट क्लियर्ड वाला। यहीं पे आपने चेक करा लिया कि क्या वो जो सेल है क्या वो ब्लैंक है। यदि वो ब्लैंक है कॉमा और ये बात सही है, वैल्यू इफ ट्रू, तो एज इट इज अमाउंट उठा लो, दैट मीन्स उसके ऊपर आउटस्टैंडिंग है।
कॉमा नहीं तो नल छोड़ दो, ब्रैकेट बंद, एंटर। ये देखिए क्वेश्चन समझ में आया, देख लीजिए मैंने क्या किया। इफ यदि ISBLANK खाली हो, कौन सा CELL, डेट क्लियर्ड वाला CELL, यदि ये CELL खाली हो तो क्या करो, इधर की वैल्यू उठा लो, अमाउंट उठा लो, ये वाला वैल्यू उठा लो। और अगर खाली नहीं हो तो, खाली नहीं हो तो इस CELL को नल ही रहने दो, ये देखो ब्लैंक छोड़ दिया, या तो आप लिख दो नो ड्यू, कुछ भी जो मर्जी आपकी, नो ड्यू लिख दो ऐसे। जिस जिसका क्लियर हो गया उसका आगे लिख के आ गया नो ड्यू, और जिसका बकाया उसका तो बकाया ये अभी ये समझ आ गया होगा आप लोगों को। एक और एग्जाम्पल, अब इस एग्जाम्पल में देखिए यहां पे वन लिखा है ना सीरियल नंबर, मैं चाहता हूं ये सीरियल नंबर जो है ऑटो इंक्रीमेंट होना चाहिए, ऑटो इंक्रीमेंट एक एक करके अपने आप कैसे करेंगे वो देखिए। कर्सर यहां रखा, मैं यहां पे लगा रहा हूं equal to if isblank, क्या ये वाला CELL खाली है क्या? अगर उधर वाला CELL जिसमें अमन मैंने नाम लिखा है, अगर वो CELL खाली हो तो जिस CELL में मैं फॉर्मूला लगा रहा हूं कॉमा इस CELL को खाली ही रहने दो। अगर वो CELL ब्लैंक हो, नाम वाला CELL, तो इसको ब्लैंक ही रहने दो। अदरवाइज अगर ब्लैंक नहीं निकला तो, तो कंडीशन फॉल्स पे आ गया, और ब्लैंक नहीं हो तो, नहीं हो तो क्या दिक्कत है, ये जो ये वाला CELL है इस CELL में प्लस वन क्या किया है मैंने, आप बिल्कुल ध्यान से देखिए। मैंने पास किया इफ ISBLANK अमन वाला CELL, यदि अमन वाला CELL ब्लैंक है तो जिस CELL में मैं फॉर्मूला लगा रहा हूं वो CELL खाली ही रहने दो, अदरवाइज नहीं तो अगर ब्लैंक नहीं है, दैट मींस उसके अंदर वैल्यू लिखा हुआ है, तो जो ये इधर वाला CELL है जहां मैंने वन, पहला तो एक सीरियल नंबर लिखना होगा ना, तो जहां मैंने सीरियल नंबर एक लिख रखा है उसमें एक वैल्यू और ऐड कर दो। देखिए यहां अपने आप आ जाएगा टू। अब इसको यहां से यहां तक जितना आपको चाहिए उतना कॉपी करके छोड़ दो। इससे फायदा क्या होगा वो देखिए। अगर मैंने अमन को यहां से डिलीट कर दिया, देखो वो भी हट गया, लेकिन अब यहां पे आप लिखिए तो अमन, तो यहां आता जाएगा, देखिए ये देखिए, ठीक है, बढ़िया चीज है। इसमें मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें बता देता हूं, वैसे कुछ चीजें तो बेफालतू के हैं, उस पर हमें ज्यादा टाइम नहीं लगाना है। कर्सर यहां, और अब अगर मुझे किसी CELL का एड्रेस जानना हो तो एक तो दिखने में लगता है कि वो ये CELL है, बट यहां पे मुझे उस CELL का एड्रेस कॉल करा के लेके आना है, जरूरत पड़ेगी हमें इस फंक्शन की आगे चल के। तो सबसे पहले मैं पास करूंगा इक्वल टू CELL, और जैसे ही CELL की बात की तो इस CELL से रिलेटेड जितने भी इंफॉर्मेशन हो सकता है वो सारा प्रोवाइड कराएगा ये। जैसे CELL का एड्रेस क्या है तो जरा चेक कर लेते हैं। ये रहा CELL, और इसमें इतनी सारी चीजें आपको बता सकता है ये। सबसे पहले बात एड्रेस की, अगर मैं यहां पे ब्रैकेट बंद करके अगर मैं यहीं एंटर पास कर दूं तो ये इसी CELL का एड्रेस बता देगा कि ये CELL कौन सा है। या अगर मैं चाहता हूं कोई और रेफरेंस पास करता हूं, यहां पे कॉमा लगा दीजिए, और अब मैंने मान के चलते कर्सर रख दिया यहां और ब्रैकेट बंद। अब अगर एंटर प्रेस करूंगा तो जो रेफरेंस आपने रखा है जहां पे उस CELL का एड्रेस बताएगा, वो सी थ्री था, ठीक है। तो ये बता दिया आपको CELL का एड्रेस। उसके बाद हम बात करेंगे इक्वल टू CELL और पास कर दीजिए C O L column number.
अगर मैं यहीं पे कर्सर रख रखा हूं तो ये बता देगा कि ये कौन सा कॉलम है, ए बी, बी कौन सा कॉलम है, दूसरा कॉलम है। अदरवाइज अगर आपने कोई रेफरेंस पास किया तो ये उसका कॉलम नंबर उठा के ला देगा। देख लीजिए वो जो जहां पे आपने कर्सर रखा था वो फोर्थ कॉलम था, ठीक है। उसके बाद उसी तरीके से इक्वल टू सेल और मैंने पास कर दिया, ये रहा रो, और अगर सेम में करेंगे तो थर्टीन हो गया, और कॉमा अगर किसी का रेफरेंस पास करेंगे, जैसे मान के चलते मैंने ये पास कर दिया, तो ये सेल कौन से रो में है, वो सेल पहले रो में है। उसी तरीके से अगर हम लोग जानना चाहें कि actual content of the cell, तो क्या पास करेंगे, इक्वल टू सेल और यहां पे होगा कंटेंट, ये रहा कंटेंट्स, कॉमा रेफरेंस, रेफरेंस पास कर देता हूं कुछ भी, चलो ये ले लेता हूं, ब्रैकेट बंद, एंटर। ये देखिए क्या लिख के आया, वो एक्चुअल कंटेंट इस सेल में क्या रखा है, सेल का एड्रेस, वही तो लिखा हुआ है, यहां पे लिखा है ना सेल एड्रेस। तो एज इट इज जो कंटेंट अगर आपको उठा के लेकर आना हो तो हम पास कर देंगे सेल कंटेंट्स। मतलब ये फंक्शन ही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने का काम आता है, बहुत ज्यादा यूज में नहीं है ये फंक्शन, लेकिन इसमें से कुछ चीजें बहुत काम के हैं, जैसे इज नंबर हो गया, सीट हो गया, सीट्स हो गया, इज टेक्स्ट हो गया, ठीक है, इज इवन, इज ऑड, ये बड़े काम के फंक्शन है। अभी चूंकि मैं आप लोगों को फंक्शन के कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं तो इसलिए आपको समझ नहीं आ रहा होगा कि ये करवा क्या रहे हैं, मतलब इसका यूज कहां करूंगा, बट यूज होगा जैसे जैसे आप आगे जाएंगे, आगे के टॉपिक में सीट का, सीट्स का, is number, is text, is even, is odd बहुत यूज होता है। तो अभी के लिए आप ये सिर्फ कॉन्सेप्ट सीख लीजिए कि किस फंक्शन का बस यूज क्या है, वो क्या लेके आता है। जब इसके इंप्लीमेंटेशन की बारी आएगी तो डिटेल में बात करेंगे। Now if you want to know the type of the entry in the cell, किस टाइप का डेटा टाइप की बात कर रहा हूं, किस टाइप का डेटा टाइप उसमें एंट्री किसी पर्टिकुलर सेल में हो रखा है, अगर आपको वो जानना है तो यहां पे पास करें इक्वल टू सेल और उसका टाइप, यहां पे आएगा टाइप, ये देखिए ये है ना टाइप, ये पास कीजिए, कॉमा रेफरेंस, रेफरेंस मैंने पास कर दिया, मान के चलते इस सेल पे क्लिक कर देता हूं तो ये टेक्स्ट है ना, तो यहां क्या लिख के आएगा, टेक्स्ट के लिए लिख के आएगा आई, टेक्स्ट के लिए। कोई नंबर होगा तो लिख के आ जाएगा वैल्यू के लिए वी, देखिए आई लिख के आ गया टेक्स्ट के लिए, और इसी को नंबर में कन्वर्ट कर दीजिए तो वहां लिख के आएगा वी, और इसको ब्लैंक कर दीजिए तो इसी को, इसी को आप ब्लैंक कर दिया तो वहां पे लिख के आएगा बी, ठीक है। ये डेटा के टाइप को बताता है। उसके बाद फिर से सेल, और अब अगर आपको पता करना हो कि सेल की विड्थ कितनी है, ये रहा कहीं विड्थ होगा, विड्थ कॉमा रेफरेंस, मान के चलते इस सेल का विड्थ जानना चाहता हूं, ये देखिए 46 है विड्थ इसका। इसमें से कुछ चीजें जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है उसका मैंने डिस्क्रिप्शन वैसे लिख दिया है और उसको मैं फॉर्मूला भी लगा के यहाँ पे आप लोगों के रेफरेंस के लिए छोड़ रहा हूं, लेकिन इसमें से जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें हैं वो मैं आपको साथ के साथ करा दे रहा हूं, ठीक है। जैसे कि एक और काम का है इसमें, अगर मुझे ये जानना हो कि जो ये मेरा फाइल है, जैसे है ना सेल इफ ब्लैंक INFO, ये जो फाइल का नाम रखा हुआ है, ये फाइल कहां पे रखा हुआ है, that means I am talking about the path. ये फाइल कहां पे है, मतलब एक फाइल कहां से उठ के आ रहा है, अगर मुझे ये जानना हो तो एक फंक्शन बड़ा काम का है इसमें, इक्वल टू हम पास करेंगे सेल और यहां पे आप पास करेंगे इसमें से फाइल नेम, ये वाला, ये बहुत काम का है। इसका जो यूज है ये मैं आगे चलकर आप लोगों को सिखाऊंगा। कॉमा रेफरेंस तो कहीं भी कर्सर रख दीजिए, यहीं पे किसी पे भी रख दिया, एंटर। ये आपको बताएगा कि ये फाइल कहां से उठ कर आ रहा है। देखिए C drive users admin desktop, उसके अंदर ये फाइल मैंने यहां पे रखा हुआ है, इस नाम का फाइल है, ठीक है। तो ये था सेल से रिलेटेड कुछ भी इंफॉर्मेशन अगर आपको जानना हो तो फंक्शन का नाम है सेल। उसी तरीके से एक फंक्शन होता है INFO, नाम से ही जग जाहिर है, info that means it provides the information about the current operating system. कैसे? इक्वल टू INFO, और इसमें से भी कुछ चीजें जैसे कि करंट डायरेक्टरी में जानना चाहता हूं, पास कर दीजिए इसी फाइल की, यहीं देखिए उठका आ गया, कौन सा लोकेशन से उठका रहा है, इक्वल टू INFO. और अगर मैं ओएस का वर्जन जानना चाहूं तो ये रहा, ठीक है। और मैंने यहां पर पास कर दिया जो एक्सेल का जो वर्जन है उसका रिलीज कौन सा वर्जन है, ये 15। तो ये क्या आपको बता पा रहा है, ये it provides the information about the current operating system, ठीक है। उसके लिए फंक्शन होता है INFO. तो हमें उम्मीद है ये जो आज हमने कॉन्सेप्ट स्टार्ट किए हैं सीखना, ये आप लोगों को समझ में आया होगा। अब आपसे मिलता हूं फिर अगेन बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में इसी इंफॉर्मेशन फंक्शन के कुछ और फंक्शन के साथ, जिसमें उनको भी हम लोग एक्सप्लोर करेंगे एक एक करके। पहले कॉन्सेप्ट सीखेंगे, इसके फिर आगे चल के एग्जांपल्स भी करेंगे। Thank you.